अपने धर्म में मरना अच्छा है दूसरे धर्म का विचार करने से। और हम तो ये भी बोले तो बुरा मत मानिएगा, हम लोग भाग्यशाली हैं, औरों को तो एक ही देवता है, अगर वो नाराज हो जाएं तो दूसरे रिस्पॉन्सिबिलिटी देवे वालों नहीं बचता। अपने इतने तो बड़ी कृपा जाए, 33 करोड़ देवी देवता हैं और नकटा हरो वे भी कम पड़े तो दो चार और बना लो, पर
अब अगर मैं इनसे सवाल करूं कि जैसे बहुत सारे लोग भगवानों को भी मान लिए, जबकि भगवान की बीवी भी है, भगवान के बच्चे भी है और भगवान का बाप भी है, तो फिर अब सवाल आएगा कि भगवान का दादा कौन, भगवान का परदादा कौन, फिर उस नसब चलेगा, कहीं तो जाके रुकना है, कहीं तो जाके रुकेगा। बच्चे हैं तो अब तक उनकी नस्ल क्यों नहीं? भगवान के भी बेटे बेटियां थी ना, बहुत सारे भगवानों का तज़किरा हिंदुस्तान में है, उनके बेटे बेटियां बताई गई हैं, कितने बेटे थे, राम के भी, कृष्ण के भी, सबके भी बताए गए हैं बेटे बेटे। तो अब औलाद कहाँ है, बाप दादा कहाँ थे? मेरे अजीज़ों, मेरी इस बात को यकीनन कोट किया जाएगा। मुझे मालूम है चंद दिनों पहले ये कह रहा था, औरंगजेब की औलाद बर्तन मांज रही है, टीपू सुल्तान की औलाद पंचर लगा रही है। तुझे तो ये टीपू सुल्तान औरंगजेब की औलाद नजर आई, उनकी कहाँ है जिनका मैं जिक्र कर रहा हूं, उनकी कहाँ है? और बहरहाल औरंगजेब और टीपू सुल्तान, इन तमाम को छोड़ो, इनकी औलाद को तूने बर्तन मांजते या पंचर लगाते तो देखा, allah ने तो तुझे बांझ बना कर रखा है, तेरे से कोई चीज नहीं आ सकती सिवाय गोबर और गलाजत के, कोई चीज नहीं आ सकती। मेरे अजीजों, मैं यहां अर्ज ये कर रहा हूं दौर और तसलसुल, कि अगर इस तरह किसी का बाप है तो फिर दादा भी होगा, दादा है तो परदादा भी होगा, ये चलता रहेगा सिलसिला। ये इस्लाम ये है जिसने कहा कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद, कहो वो allah एक है, allah बेनियाज है, लम यलिद ना वो किसी से पैदा हुआ है, वलम यूलद ना उससे कोई पैदा होगा, उससे कोई लम यलिद उससे कोई पैदा नहीं हुआ और ना वो किसी से पैदा हुआ। यहां खत्म हो गई बात। अब ना मेरे खुदा का कोई बाप है, ना बेटा है, ना भाई है, ना बहन है, कहीं ये तसव्वुर आएगा ही नहीं। तुम हमसे ये सवाल नहीं कर सकते कि allah के आबा व अजदाद कहाँ है, औलाद कहाँ है। हमने खुदा को माना ही ऐसे है कि वो जिस्मो जिस्मानियत से भी पाक है, रिश्तेदारी से पाक है, कोई ना उसका हमता है, एक ही सबकी सुनता है। ये allah तबारक व तआला के मुतालिक हमारा यकीन यही है। अजीज़ान गिरामी दौर और तसलसुल का जो कानून है, मैंने यही बताया कि बाज़ लोग इस चीज़ के ज़रिए से भी चाहें तो हिदायत हासिल कर सकते हैं कि कहीं तो जाके हमें फुल स्टॉप होना पड़ेगा, कोई तो है जो एंड है, उसको कोई पैदा करने वाला ना हो, जा करके तुम्हें ख़त्म होना पड़ेगा एक ना एक जगह, कि कोई तो है जो लास्ट है, उसको कोई ना पैदा किया हो। अगर उसको भी कोई पैदा किया है तो फिर ये भी बात आएगी उसको भी कोई पैदा किया होगा। तो हमें एक ऐसी ज़ात माननी पड़ेगी जिसको कोई ना पैदा किया हो, तभी जाकर के हम ये कहते हैं वो जो ज़ात तुम जाकर जाकर एंड होगे उसी का नाम अल्लाह रब्बुल इज्जत है, जिसको किसी ने पैदा नहीं किया। ये इस्लाम का बेहतरीन अकीदा है। मेरे अजीज़ों, तौहीद किसे कहते हैं? अब बात आती है, वजूद की बात हो गई, allah है इतना तो मानना पड़ेगा, उसके लिए तो बहुत सारी दलीलें बच्चे भी पकड़ करके बता देंगे। एक खातून, हमने बचपन में पढ़ा था, एक बूढ़ी औरत चरखा सिल रही थी, उससे जाकर किसी ने पूछा कि allah है कि नहीं है, तो उसने कहा है। क्या दलील है? कहा ये मेरा चरखा जो सिल रहा हूँ इसी यही दलील है allah की। कहा कि कैसे? कहा ये चरखा इससे कपड़े सिलती हूँ, जब तक मैं चलाती नहीं ये सिलता नहीं, मशीन सिलती नहीं है कपड़े, इसी से मैंने ये यकीन कर लिया कि मेरा चरखा मेरे चलाए बगैर नहीं चलता, तो निज़ाम कायनात पूरा बगैर चलाए कैसे चलेगा, कोई तो है। ये हो गई बात वजूद की, कोई तो है। अब आती है तौहीद की बात, कोई तो है। अब हमें यह बताना है एक ही है, कोई तो है लेकिन वो जो है वो एक ही है। यहां पर भी हमें इस्लाम ने जो फ़लसफ़ा दिया है, कानून दिया, वो बहुत ही प्यारा है। उसकी वजह क्या है मेरे अजीज़ों? चलो अब हम तौहीद की तरफ आते हैं। तौहीद कहते हैं एक मानना, एक मानना। हकीकत में देखा जाए तो दुनिया के अक्सर मज़ाहिब में, अक्सर मज़ाहिब में तौहीद का शुरू में दर्स रहा। ईसाइयत जो आई इनमें भी था, बाद में ये तसलीस के कायल हो गए। यहूदियों में भी allah को ही मानते, खुदा को ही मानना है। हिंदुओं में भी एक का होने का तसव्वुर किताबों में उनके मौजूद है। ये और बात है कि उन्होंने मिला दिया, मसाले लगा दिए, अलग अलग हो गए। खालिस जो अपने दीन पर बाकी है अल्हम्दुलिल्लाह वो इस्लाम है। आज भी अल्लाह रब्बुल इज्जत है और वो एक है, एक है। इस पर क्या दलील है? इस पर भी दलीलें देनी होंगी मुसलमानों। अकली दलीलें भी हैं, नकली दलीलें भी हैं। नकली दलीलें हमारे लिए, नकली का मतलब हुआ किसी जगह से साबित है, कुरान से, हदीस से ये साबित है, तो ये नकली दलील। अकली जो अकल भी जिसको तस्लीम करे, अकल जिसको एक्सेप्ट करे, वो क्या है?
उस बूढ़ी औरत का ही मैं बता दूं जिसने चरखा सिला और चरखे को चलाने में उसने कहा कि allah है, कोई तो है, क्योंकि मेरी मशीन बगैर चलाए नहीं चलती। तो उससे साहब ने जिसने सवाल किया पूछा कि अच्छा है तो क्या वो एक है कि दो है? कहा नहीं एक ही है। कहा वो कैसे? कहा दो हो तो देखो तुम सामने बैठो, उधर से चलाओ, मैं इधर से चलाती हूँ, फिर कपड़े की क्या दुर्गत बनती है, तुम अपनी तरफ कपड़ा खींच रहे होंगे, मैं अपनी तरफ कपड़ा खींच रहा हूं, खींच रही होंगी। इससे मैंने ये यकीन कर लिया मेरे कपड़े को सिलने के लिए मेरे चरखे पर एक ही का होना ज़रूरी है, दो बैठेंगे तो कपड़ा फिर पायजामे की बजाय कुर्ता हो सकता है, कुर्ते की बजाय हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी सिल जाता है। तो दो लोग एक मशीन को सिलने जाएं तो निज़ाम दरहम बरहम हो सकता है। तो एक पूरे कायनात का निज़ाम अगर दो लोग चलाने लगें तो एक दिन एक कहेगा नहीं मैं आज बारिश बरसाऊंगा, दूसरा कहेगा नहीं मैं आज धूप डालूंगा, तीसरा कहेगा कि नहीं मैं आज छाँव ठंडी पैदा करूंगा। तो ये तो उन्हीं के दरमियान झगड़ा होता रहेगा। इसीलिए कुरान ने भी कहा लौ कान फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफसदता, अगर इन कायनात में ज़मीनों आसमानों में खुदा के अलावा दो होते तो ज़रूर इसमें फसाद होता, ज़रूर इसमें निज़ाम दरहम बरहम होता। मेरे अजीज़ों, यहाँ देख रहे हैं हम बहुत सारे निज़ामों को, कमेटी का मसला है, मस्जिद का मसला है, बहुत सारे चीज़ें देखें। सदर साहब कुछ और करना चाहते हैं, नायब सदर साहब कुछ और करना चाहते हैं, सेक्रेटरी कुछ और करना चाहते हैं, हुकूमत में जाएं प्राइम मिनिस्टर को और चाहता है, होम मिनिस्टर कुछ और कहता है, उसकी तो बड़ी पता ही नहीं है, लेकिन निज़ाम एक मुल्क का चला रहे हैं, एक मुल्क का चला रहे हैं। फसाद इसीलिए हो रहा है, फसाद इसीलिए होता है और उनको पता भी नहीं रहता। वो भाषण में कुछ और बोल के आया, ये पार्लियामेंट में कुछ और बोल के आया। ये सब हमारी मिसालें जो मैं आपको पेश कर रहा हूं देख करके समझने के लिए, एक से ज़्यादा जब होते हैं तो अकलों का मिलना ज़रूरी नहीं, हर एक की अकल अलग-अलग चल सकती है। अब आइए, कोई कह सकता है नहीं भाई इत्तिहाद से भी तो काम हो सकता है, यूनिटी से भी तो काम होता है, कुछ जगह होता है ना। कोई अगर कहे कि खुदा एक नहीं दो हैं और दोनों मिल के काम करते हैं, दोनों मिल के काम करते हैं, तो अब मैं आपको कहता हूं, एक नंबर वाला खुदा वो कहता है आज बारिश बरसाऊंगा, दो नंबर वाला अगर इत्तिहाद करता है और कहता है कि नहीं हाँ तू जो करेगा वही मैं करता हूं, तो यहां पर कानून ये तफसीर में फरमाएगा, दूसरा वाला तो आजिज हो गया, वो मुख्तार नहीं है फिर फैसला लेने में, और आजिज जो होता है वो खुदा नहीं होता, खुदा वही होता है जो मालिक व मुख्तार है, जो खुद फैसले लेगा और उसमें किसी को शरीक नहीं करेगा। तो अगर दूसरा वाला मान गया उसकी तो वो खुद आजिज हो गया, उसकी अपनी नहीं चली। दूसरे दिन दूसरा चलाया और पहले वाला राजी हो गया तो पहला आजिज हो गया। तो खुदा आजिज नहीं हो सकता, ये हमारा अकीदा है। खुदा वही है जो कादिर मुतलक है, कादिर मुतलक हर चीज पर वो खुद फैसले लेता है, खुद ही इख्तियार रखता है। अल-, अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम को इतना पाक और साफ रखा गया है। खुदा का जो क-, अकीदा है हमारे यहाँ, अकीदा तौहीद है, वो इंसान के जहन को भी पाक और साफ करता है, इंसान का जहन भी पाक और साफ रहता है। अगर अकीदा तौहीद तुम्हारा हट गया, मेरे अजीज़ तवज्जो चाहता हूँ, तौहीद अकीदा समझ गए, allah को एक मानने का अकीदा अगर हट गया तो फिर इंसान इतना जलील होता है कि फिर वो हर चीज़ को खुदा मानने लग जाता है, चाहे वो चूहा हो कि बिल्ली हो कि सांप हो कि मच्छर हो, किसी के भी सामने झुकने लग जाता है। तौहीद का अकीदा अगर जहन से हट गया, allah को एक और बड़ा मानने का अकीदा हट गया, तो हमने उन लोगों को भी देखा है जो औरतों की शर्मगाहों को भी इबादत करते हैं, बहुत सारी गलाज़तों को भी पूजते हैं। मेरे अजीज़ों, ये कब आती ये चीज़? जब अकीदा तौहीद इंसान से हट जाता है तो वो बहुत ही नीचे गिर जाता है। allah ताला ने जहनों को पाक रखने के लिए ये हमें कितना बेहतरीन अकीदा दिया है, और वो एक है, और allahamdulillah मुसलमान उसे आज भी एक ही मानते हैं। कई चीज़ें हैं, मैं ये इल्म इलाहियात पर आज बात करना चाहता था। पहले वजूद बारी ताला और दूसरे allah के एक होने पर। एक होने पर सबसे बड़ी दलील ये है, एक से ज्यादा होंगे तो निज़ाम दरहम बरहम हो सकता है, और अब तक निज़ाम दरहम बरहम नहीं हुआ, इसका मतलब है कि एक ही चला रहा है, एक ही चला रहा है। सूरज को जिस तरह से उसने सालों से चलाया है, चांद को जिस तरह चलाया है, मौसमों का आना जाना, कुरान खुद ये कहता है, मैंने आयत खुतबे के बाद यही तिलावत की, इन्न फी खल्किस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफिल लैली वन नहार, बेशक ज़मीनों की पैदाइश में, आसमानों की पैदाइश में और रात और दिन के आने जाने में तुम्हारे लिए बहुत बड़ी निशानियां हैं कि एक ही है, एक ही है जो इसको अपनी मर्जी से बनाया है, अपनी मर्जी से बनाया है। अजीज़ा गिरामी वक़ार, हिंदुओं में भी एक होने का अकीदा था कि एक खुदा है। बहुत सारी किताबें हैं जिसको मैंने पढ़ा है जिसमें कहा गया है संस्कृत में कि वो एक ही है, एक ही है। लेकिन हुआ ये कि बाद में उन तालीमात में मिक्सिंग कैसे आई? जैसे हमारे यहाँ फरिश्तों का तसव्वुर है, जिब्राईल हैं, मीकाईल हैं, इसराफील हैं, इज़राइल अलैहिमुस्सलाम, जो मलाइका हैं, वो अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें मुख्तलिफ कामों पर लगाया है। मीकाईल अलैहिस्सलाम बारिश बरसाते हैं, रोज़ी पहुंचाने के काम में हैं। इज़राइल अलैहिस्सलाम रूह निकालते हैं। तो इन मलाइका को जिस तरह से हमारे यहाँ तसव्वुर दिया गया, अल्लाह के फरिश्ते, तो उन लोगों ने इन दूसरे कामों को देखकर हर एक चीज़ का अलग अलग खुदा बना लिया। हवाओं का खुदा अलग, बारिश का खुदा अलग, आग का खुदा अलग, पानी का खुदा अलग। यहाँ पर धोखा खा गए, वो खुदा नहीं है, वो खुदा के फरिश्ते।